नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ स्कैंडिनेवियन डिफेंस, जिसका अगला चैप्टर है द आइसलैंडिक गैम्बिट। मेरे पहले चैप्टर में मैंने आपको पोर्टुगीज गैम्बिट के बारे में बताया था। आज हम देखने वाले हैं आइसलैंडिक गैम्बिट। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं बात करूँगा, चलो शुरू करते हैं। E four, D five, E takes D five, knight F six, then C four. यहाँ पे सी फोर होने पर आपको समझ जाना है कि अब हमें आइसलैंडिक गैम्बिट खेलना है, ना कि पोर्टुगीज गैम्बिट। तो यहाँ पे आइसलैंडिक गैम्बिट खेलने के लिए सबसे पहले आपको ई सिक्स करना होगा। ई सिक्स में मेन लाइन में है डी टेक्स ई सिक्स, लेकिन कई बार साइड लाइन में भी लोग खेलते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ऐसा खेलते हैं, जिसके बारे में मैं बता देना चाहता हूँ। क्वीन ए फोर चेक आ सकता है। क्वीन ए फोर चेक में bishop D seven, then queen B three, pawn takes pawn, pawn takes pawn, और उसके बाद नाइट ए सिक्स। ये स्ट्रक्चर से आप खेल सकते हो। कई लोग चेक के बदले में डी फोर खेलते हैं। यहाँ पे हमें पॉन टेक्स पॉन करना है, और knight C three, then bishop B four pinning कर दो। बी बी फोर के बाद में वाइट नाइट एफ थ्री करेगा। यहाँ पे आपको कर देना है कैसलिंग, बिशप ई टू, और यहाँ बिशप जैसे ही मूव करता है तो आपको उसी बिशप को दो बार मूव करवाने के लिए ये डी टेक्स सी फोर कर देना है, ताकि उसके बिशप की एक मूव वेस्ट हो जाए। Bishop takes C four, bishop G four pinning the knight, then white castle. यहाँ पे आपको knight C six simple develop और attack, bishop E three, queen D six. दोस्तों मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि जिस बुक से मैंने ये लाइन तैयार की है उसमें लिखा था कि यही सेम पोजीशन magnuscarlsen ने खेली थी, जहाँ पे magnuscarlsen ने क्वीन डी सिक्स मूव चुना था, इसलिए बुक में भी वही बुक वही मूव बेस्ट बता रहे हैं। तो चलिए ये साइड लाइन में ज़्यादा हम डीप में नहीं जाते हैं, तो मेन लाइन देखते हैं। यहाँ पे मेन लाइन क्या है? मेन लाइन में डी फोर नहीं, वाइट यहाँ पे C takes D takes E six, यहाँ पे हम बिशप टेक्स ई सिक्स करेंगे। अब वाइट के पास बहुत सारे चॉइसेस है, जैसे कि डी फोर और नाइट एफ थ्री। मेरे हिसाब से चार चॉइस बेस्ट है, four choice, knight F three, then knight C three और bishop E two simple development. चलो पहले देखते हैं डी फोर, जो सबसे ज़्यादा फेमस है डी फोर लाइन। इस पोजीशन से वाइट डी फोर तुरंत खेलता है। मोस्ट पीपल, मतलब 90% प्लेयर इस पोजीशन में डी फोर खेलते हैं। उसका रिप्लाई सबसे बेस्ट है बिशप बी फोर चेक। अब यहाँ पे बिशप डी टू, बिशप डी टू और दूसरा ऑप्शन है नाइट सी थ्री, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। अभी पहले देखते हैं bishop D two. Bishop D two में आपको मार देना है बिशप टेक्स बिशप। यहाँ पे फोर्स मूव है क्वीन टेक्स बिशप, क्योंकि नाइट टेक्स बिशप में क्वीन टेक्स डी फोर आपको पॉन मिल रहा है और सेंटर ब्रेक हो रहा है। तो queen takes D four is best. यहाँ पे आपको खेलना है क्वीन ई सेवन। अब क्वीन ई सेवन ये कोई सरप्राइज मूव नहीं है, लेकिन सिंपल डिस्कवर्ड की थ्रेट है, बिशप टेक्स सी फोर की थ्रेट है। तो क्वीन ई सेवन के रिप्लाई में queen E three is the best, क्योंकि बाकी सारे मूव में आपको पॉन मिल जाएगा। जैसे कि बिशप ई टू अगर करता है तो बिशप टेक्स सी फोर, अगर नाइट ई टू इंटरपोज करता है तो भी बिशप टेक्स सी फोर। तो यहाँ पे क्वीन ई टू ये थोड़ी बैड मूव है, क्योंकि खुद का वाइट का बिशप ब्लॉक हो रहा है। तो queen E three is the best. Queen E three के बाद यहाँ पे आपको knight C six, knight C six is the best. Knight C six के बाद डी फाइव अगर करता है तो knight G four, queen E two, knight D four, queen E four, उसके बाद queen B four check, knight D two, queen B six. ये एक बहुत ही बढ़िया ट्रैप ट्रैप वाली मूव है। अगर ये पोजीशन में वाइट ने पॉन टेक्स बिशप मार दिया तो knight C two check, king suppose queen takes knight किया तो mate in three, queen takes pawn check, then knight E three check, queen check और क्वीन टेक्स क्वीन मेट। तो ये एक ट्रैप जैसा है और बहुत सारे लोग इसी ट्रैप में फंस भी जाते हैं। यहाँ पे देखते हैं नाइट, ओके, तो यहाँ पे अब नाइट सी थ्री के बारे में देखते हैं। बिशप बी फोर चेक में क्या होता है। बिशप के बजाय नाइट इंटरपोज करते हैं तो आपको और भी ज़्यादा अटैकिंग मूव मिलेंगे, जैसे कि नाइट ई फोर, ये तुरंत अटैक करने वाले मूव है और बहुत ही बेस्ट मूव है। नाइट ई फोर के बाद में रिप्लाई देना है queen D three is force move. बाकी सारे मूव में आपको डी फोर पॉन हैंगिंग है वो मिल जाएगा। तो क्वीन डी फोर वो नाइट को सपोर्ट करना जरूरी है, वरना नाइट टेक्स नाइट की थ्रेट है और then B takes C three और बिशप टेक्स सी थ्री रुक मिल रहा है यहाँ पे। तो फोर्स मूव है queen D three. Queen D three, bishop F five, discover की थ्रेट दे रहे हैं हम, लेकिन अभी कुछ नहीं हो रहा है। वाइट यहाँ पे ए थ्री अगर करता है तो bishop takes knight, B takes, फिर सिंपल आपको कर देना है कैसलिंग। कैसलिंग के बाद queen F three only move है, सबसे बेस्ट मूव, ओनली मतलब सबसे बेस्ट। तो क्वीन एफ थ्री के सामने रिप्लाई देना है rook E eight, queen takes F five, ये ब्लंडर मूव होगी, नाइट डी सिक्स चेक से आपको क्वीन मिल जाएगी। तो queen takes F five is not possible. यहाँ पे उसे डिस्कवर बंद करने के लिए बिशप ई थ्री खेलना होगा और हम मार देंगे नाइट टेक्स सी थ्री।
या फिर यहाँ पे क्वीन डी सेवन भी कर सकते हो आप, सिंपल बिशप को सपोर्ट कर दो पहले। क्वीन डी सेवन, वाइट खेलेगा एच थ्री, एच थ्री इसलिए अगर एच थ्री नहीं खेला तो बिशप जी फोर आ रहा है। एच थ्री के बाद आप नाइट टेक्स सी थ्री मारो, क्वीन टेक्स बी सेवन, ये ब्लंडर मूव है, मतलब अच्छी नहीं है ज़्यादा। नाइट सी सिक्स के बाद ब्लैक के सारे पीसेस किंग साइड अटैक कर रहे हैं और वाइट की क्वीन वो भी अनडेवलप है, मतलब आउट ऑफ प्ले हो गए। तो दोस्तों ये थी हमारी आइसलैंडिक गैम्बिट में फर्स्ट चॉइस। अब देखते हैं वाइट दूसरा क्या कर सकता है यहाँ पे, जैसे कि डी टेक्स ई सिक्स के बाद की बात कर रहा हूँ मैं, डी फोर के बजाय यहाँ पे सिंपल नाइट एफ थ्री कर सकते हैं, पर नाइट एफ थ्री में आपको रिप्लाई देना है queen E seven. Queen E seven फिर से डिस्कवर किए थे, तो यहाँ पे एक ही मूव है queen E two. Queen E two के बाद नाइट सी सिक्स, वाइट खेलेगा डी फोर, यहाँ पे कर देना है लॉन्ग कैसल, डी फाइव। अब आप सोचोगे कि सर ये तो हमारा एक पीस डाउन हो रहा है कि पॉन से डबल अटैक से हम पीस दे रहे, लेकिन दे रहे नहीं रहे, यहाँ पे सामने वाले को फंसा रहे। तो देखिए कैसे आपको इसके आगे खेलना है, ध्यान से देखना, ये वीडियो, वीडियो पूरा देखना ताकि आइसलैंडिक गैम्बिट आपके बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगी और ई फोर अगेंस्ट आप ये बहुत ही खतरनाक गेम खेल सकते हो। तो आफ्टर डी फाइव आपको खेलना है क्वीन बी फोर चेक। चेक में सबसे बेस्ट ऑप्शन है नाइट सी थ्री। क्यों बेस्ट है? बिशप डी टू, तो फिर क्वीन टेक्स बी टू होता है, अगर बिशप सी थ्री होता है तो queen check then queen interpose, और यहाँ पे आप क्वीन टेक्स क्वीन करके अपने मरते हुए दोनों पीस सेव कर सकते हो। ये पॉन पिन होने के बाद दूसरा नाइट भी आप बचा लोगे, तो ये पोजीशन भी अच्छी हो जाएगी। तो बिशप इंटरपोज नहीं सर, यहाँ पे knight C three, knight C three only अच्छा ऑप्शन है। तो नाइट सी थ्री के बाद आपको क्या करना है, नाइट सी थ्री के बाद बिशप एफ फाइव। अब पॉन टेक्स नाइट मारेगा, आपने एक पीस सेक्रीफाइस कर दिया यहाँ पे, डी टेक्स सी सिक्स, यहाँ पे आपको करना है bishop C five. Bishop C five के बाद ए थ्री, क्वीन बी सिक्स। अब देखो सभी प्रेशर एफ टू पॉन पे आ रहा है और नेक्स्ट थ्रेट हमारी रुक ई एट की है। तो ये पोजीशन से आप आसानी से बहुत ही खतरनाक गेम खेल सकते हो दोस्तों, और मैं यहाँ पे गारंटी देता हूँ कि ये गेम आप हंड्रेड परसेंट जीत जाओगे। लेकिन इसके लिए आपको कंसंट्रेशन करके बहुत ही अच्छे अच्छे मूव्स, सेक्रीफाइस वाले tactical moves निकालने होंगे।
तो दोस्तों कैसी लगी ये ओपनिंग, और मेरा वीडियो लाइक करना, और आपको अगर इसमें कोई भी चेंजिंग दिखता है तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हो ताकि मैं अपनी ओपनिंग में सुधार भी ला सकूँ। और हो सकता है कई बार मेरी भी मिस्टेक होती है, लेकिन नॉर्मल रेयर केस में मिस्टेक होती है, क्योंकि मैं बहुत ही सर्च करके ये ओपनिंग्स तैयार करता हूँ। मैं एक बुक भी साथ में लेता हूँ, सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ, ऑनलाइन बहुत सारी वेबसाइट्स यूज़ करने के बाद फाइनल मूव पे मूव के ऊपर मैं जाता हूँ। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। आई होप कि आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हो सके सब्सक्राइब, अ, करना मत भूलिए। तो गुड बाय, जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।